Hello friend, YT study zone के हमारे इस एजुकेशन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं क्राउन सामान्य ज्ञान के इस बुक के दो मोस्ट टाइम पे चैप्टर जिनका नाम है मौर्योत्तर काल और मध्य एशिया से भारत का संपर्क। जानेंगे इन दोनों ही चैप्टर से संबंधित उन most time P one liner question को जिनकी आपकी आगामी परीक्षाओं में बनने की संभावना बहुत अधिक है। सो गाइज, आप सभी से रिक्वेस्ट ये है कि आप जल्दी से ओपन कर लीजिए इस बुक का पेज नंबर 32। जितने भी हमारे एस्पिरेंट हैं, स्टूडेंट हैं, ऑफलाइन या फिर ऑनलाइन, वो फटाफट से इस पेज नंबर को ओपन कर लीजिएगा। और जितने नए स्टूडेंट हैं वो अगर आपके पास में बुक नहीं है, इस बुक को या तो आप ऑनलाइन परचेज़ करिएगा या फिर आप लोग मार्केट से भी जा कर के परचेज़ कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों थोड़ा बहुत तो इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है पढ़ाई में। और ये बात भी कही गई है कि 10 किताब को एक बार भी ना पढ़ने से ज़्यादा अच्छा किसी एक किताब को 10 बार तरीके से पढ़ लेना। Think about it. तो चलिए अब बिना वक्त गवाए शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। चलिए शुरू करते हैं मौर्योत्तर काल के इस चैप्टर को। सबसे पहले हमको जानना चाहिए कि आखिरकार इसका मौर्योत्तर काल का सर्वमान्य काल क्या है। तो यहाँ पे आप अपनी बुक के ऊपर ही लिख दीजिएगा 200 ईसा पूर्व से लेकर के 300 ईसा पूर्व तक के काल को मौर्योत्तर काल की संज्ञा दी गई है। सो, जैसे कि लास्ट वीडियो में हमने जाना था मौर्य साम्राज्य के बारे में, तो मौर्य साम्राज्य का एक अंतिम शासक था जिसका नाम था बृहद्रथ, और इसकी हत्या करने के बाद पुष्यमित्र शुंग ने अपना साम्राज्य स्थापित किया। ठीक है, इसी के साथ में पुष्यमित्र शुंग ने शुंग वंश की स्थापना करी थी। तो एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चंस ये रेज हुआ है कई बार कि आखिरकार शुंग वंश का संस्थापक कौन था, तो ये है आपका पुष्यमित्र शुंग। उसके बाद आपको याद रखना है कि शुंग वंश की राजधानी क्या थी, तो इसकी राजधानी थी विदिशा। क्या राजधानी थी इसकी? इसकी राजधानी थी विदिशा। पुष्यमित्र के शासनकाल की सबसे महत्वपूर्ण घटना क्या थी? ये घटना है आपकी यवनों का भारत पर आक्रमण करना। ठीक है, और उसके बाद यवन विजय के उपलक्ष्य में, मतलब कि एक आक्रमण हुआ था शुंग वंश के काल में, यवनों ने इनके ऊपर आक्रमण किया, लेकिन यवनों को हराने के बाद, ठीक है, इस उपलक्ष्य में पुष्यमित्र ने दो अश्वमेध यज्ञ करवाए थे। कौन से यज्ञ थे? ये आपके दो अश्वमेध यज्ञ होते हैं। लास्ट टू लास्ट वीडियो में या फिर पार्ट नंबर या फिर वीडियो नंबर 3 में हमने डिस्कस किए थे सभी यज्ञ के बारे में, जो भी शासक जो भी यज्ञ करवाते हैं उनका क्या अर्थ होता है। अगर आपको पिछले वीडियो याद है, जितने भी हमारे ओल्ड स्टूडेंट हैं, अगर आपको याद है सभी यज्ञ के बारे में, तो आप इस वीडियो को पॉज करके एक बार उस चीज़ का आप रिविज़न जरूर करिए। फटाफट से भेजिए हमको सही जवाब।
चलिए फ्रेंड, I think आपने आंसर भेज दिया होगा। तो आपको याद रखना है कि जो अश्वमेघ यज्ञ होता है वो होता है साम्राज्य विस्तार के लिए, ठीक है, भगवान से एक प्रार्थना की जाती है। उसके बाद एक यज्ञ होता है, आपका एक यज्ञ है, ये भी ध्यान रखिएगा, चाहो तो आप साइड में लिख सकते हैं, बुक में काफ़ी स्पेस है। देखिए जो आपको लिखना है बुक के ऊपर लिखना है, ठीक है, क्योंकि बुक को जब आप रिवाइज़ करेंगे, अगर आप ए फोर पेज लेकर के अलग से नोट्स बनाएंगे तो बहुत ही समय आपका जाया होगा। सीधे ही बुक में पेन से पेपर से आप अंडरलाइन करते रहिएगा पॉइंट टू पॉइंट, और साइड में स्टार बना करके जो आपका एडिशनल इन्फॉर्मेशन दी जा रही है उन सबको लिखते रहिएगा, ठीक है, क्योंकि बुक आपकी है, बुक किराए पर तो नहीं लेना आपने, आपकी खुद बुक है, तो बिंदास इसका यूज़ करिए। बस टारगेट क्या है बुक को परचेज़ करने का, आपका सिलेक्शन लेना, ठीक है, ना कि बुक को साफ़ सुथरी रखते हुए दहेज में लेके जाना अपने, नहीं ना, आपका टारगेट क्या है, सिलेक्शन लेना, थिंक अबाउट it. तो चलिए फ्रेंड्स, कहाँ थे हम लोग, हम थे यहाँ पर क्या, तीन यज्ञ होते हैं आपके, ठीक है, कौन कौन से, राजसूय यज्ञ, अश्वमेघ यज्ञ और वाजपेयी यज्ञ। तो यहाँ पर आपको केवल दो यज्ञ रखने हैं ध्यान, एक आपका अश्वमेघ यज्ञ जिसका उद्देश्य होता है साम्राज्य विस्तार के लिए, जो भी शासक या फिर जो भी किंग यज्ञ करवाता है, this is called अश्वमेध यज्ञ। और एक आपका होता है राज्याभिषेक। जब भी किसी राजा का राज्याभिषेक होगा उस समय जो यज्ञ करवाया जाता है उसका नाम क्या होता है। S S C M T S में दो से तीन बार जो क्वेश्चन पूछा गया है, तो इस यज्ञ को हम बोलते हैं क्या, राजसूय यज्ञ। डन। चलिए अब बढ़ते हैं थोड़ा सा और आगे। यहाँ पर आपको सीधे मूव करना है इस पॉइंट पर कि पुष्यमित्र के समय सांची के स्तूप का आकार दुगना करवाया गया था, ठीक है। सांची के स्तूप का आकार दुगना कब करवाया गया था, पुष्यमित्र के समय में। और इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि शुंग काल में संस्कृत भाषा या फिर ब्राह्मण व्यवस्था का पुनरुत्थान हुआ था। इसी काल में पहला स्मृति ग्रंथ जो है जिसको हम कहते हैं मनुस्मृति की रचना की गई थी। देखिए पहला स्मृति ग्रंथ का नाम मनुस्मृति क्यों रखा गया? देखिए स्मृति, स्मृति का मतलब कि याद, और सबसे जो हमारा प्राचीन पुरुष है पूरे वर्ल्ड के अंदर, ब्रह्मा ने जिस व्यक्ति की उत्पत्ति करी थी उसका नाम क्या था, मनु नाम था। तो पूरे वर्ल्ड के अंदर उसकी स्मृति क्या होगी, सबसे ओल्ड होगी। अगर आपको अपना, आपको अगर अपना इतिहास जानना है तो आप किससे पूछेंगे, अपने भाई से नहीं ना, आप पूछेंगे आपके घर का जो भी मुखिया होगा, गांव में जो भी कोई रहता होगा, आपके दादा परदादा कोई भी, आप उनसे जाके पूछेंगे अपने इतिहास को, क्योंकि उनकी स्मृति सबसे प्राचीन है। तो वैसे ही क्या हो गया, यहाँ पर स्मृति ग्रंथ जो सबसे प्राचीन है वो कौन सा हो जाएगा, मनुस्मृति। मनु व्यक्ति का नाम है। धरती पर जन्म लेने वाला पहला व्यक्ति कौन था, मनु। नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि शुंग वंश का अंतिम शासक कौन था, तो शुंग वंश का अंतिम शासक था आपका देवभूति, ठीक है, क्या नाम था इसका, देवभूति। इसकी हत्या किसने करवाई थी, इसकी हत्या उसके एक आमात्य, आमात्य बोलते हैं मंत्री को, इसका एक मंत्री था, घर का भेदी लंका ढाई वाला हिसाब था, मतलब कि इनको सैलरी दे रहे हैं फिर भी क्या कर रहे हैं, अपने शासक की हत्या करवा देते हैं। तो <laughs> यहाँ पर सॉरी यहाँ पे दोस्तों आमत्य वासुदेव ने इसकी हत्या करवा दी थी और उसके बाद जो शुंग वंश के बाद जो वंश आया, इसने अपने वंश की स्थापना कर दी। इसको बोला गया कण्व राजवंश की इसने स्थापना करी। अब बात करते हैं थोड़ा सा इसके वंश के बारे में। एक वंश का अंत हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट वंश का क्या हो गया, उदय हो गया। तो इतिहास में पता यही होता था लगातार, कोई किसी की हत्या कर रहा है, अपने वंश की स्थापना कर रहा है, साम्राज्यवाद स्थापित कर रहा है, देशों को उपनिवेश बना रहा है अन्य देशों को। तो ये चीज़ें इतिहास में चलती आई। अब हम बात करते हैं कण्व वंश के बारे में। तो कण्व वंश का संस्थापक कौन था? तो इसका संस्थापक था आपका वासुदेव। और इस वंश का अंतिम शासक कौन था? तो इस वंश का अंतिम शासक है आपका सुशर्मा, ठीक है, जिसकी हत्या किसने कराई थी? इसकी हत्या कराई थी सातवाहन का एक नरेश था, सम्राट था, किंग था, जिसका नाम था इस इसमुख, ठीक है, सिमुक सॉरी, ठीक है। तो यहाँ पर इसके बाद में सातवाहन वंश की स्थापना हो गई। अब कर्ण वंश का भी यहाँ पे क्या हो गया, अंत हो गया। और जो अगला जो उदय हुआ वंश, वो कौन सा था आपका, सातवाहन वंश। अब सातवाहन वंश के बारे में आपको ध्यान रखना है कि सातवाहन वंश का जो वास्तविक संस्थापक था वो था सिमुक, जिसने कर्ण वंश के अंतिम शासक सुशर्मा की हत्या करी और इस वंश की स्थापना करी। और इसके बाद आपको याद रखना है, स्टेट पीसीएस की जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं वहाँ पे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है ये वाला, ये वाला आखिरकार कि सातवाहन वंश का जो राजधानी थी उसका नाम क्या है? तो उसकी राजधानी थी गोदावरी के तट पर प्रतिष्ठान, जो औरंगाबाद महाराष्ट्र में स्थित है, यहाँ पर इसकी क्या थी, राजधानी थी। अब यहाँ पे दोस्तों आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में कि गोदावरी जो ये रिवर है, ठीक है, गोदावरी रिवर के जितने भी अन्य नाम हैं और जितने भी हमारे ओल्ड स्टूडेंट हैं वो ध्यान से सुनेंगे मेरी बातों को, फटाफट से आप मुझको इसका आंसर भेजिएगा कि गोदावरी के जो भी अन्य नाम है उनका नाम क्या है और साथ ही साथ इसकी लेंथ कुल कितने किलोमीटर है, इसका ओरिजिन कहाँ से होता है। ओल्ड स्टूडेंट को हमारे कोई भी डिस्काउंट नहीं मिलने वाला, कमेंट लगातार आपके टाइप होने चाहिए यहाँ पर। अगर आपको नहीं मालूम है, जो बच्चे नए स्टूडेंट हैं वो साइड में बुक के लिख लीजिएगा, स्टार मार के स्टार बनाइए सिंबल और लिखिए गोदावरी को बोलते हैं क्या, व्रत गंगा, इसको बोलते हैं क्या, दक्षिण की गंगा। और नासिक महाराष्ट्र के दक्षिण पश्चिम में 64 किलोमीटर के डिस्टेंस पर एक विलेज है जिसको हम बोलते हैं क्या, त्र्यंबक विलेज, ठीक है, क्या नाम है, त्र्यंबक विलेज, ठीक है। यहाँ पर एक पहाड़ी है, यहीं से इसका ओरिजिन होता है। सो गाइस अगर हम बात करेंगे कि गोदावरी नदी की कुल लंबाई कितनी है, तो इसकी कुल लंबाई होती है 1465 किलोमीटर, ठीक है, 1465 किलोमीटर। छोटे छोटे पॉइंट बना करके साइड में आप ये सब इन्फॉर्मेशन बुक के ऊपर लिख लीजिए। सो गाइस अगर हम बात करेंगे, आगे बात करते हैं सतकर्णी वंश के बारे में। इस वंश का जो एक महान शासक था जिसने दो अश्वमेध यज्ञ तथा एक राजसूय यज्ञ संपन्न कराया था, उसका नाम क्या है, सतकर्णी। और इसने चांदी के सिक्कों पर पहली बार अश्व मतलब कि घोड़े की आकृति को अंकित किया था।
So last to last video में हमने ये जाना था कि एक ऐसा शासक था जिसने अपने सिक्कों पर स्वयं की इमेज को वीणा बजाते हुए दिखाया गया था। तो ऐसा कौन सा शासक है जिसने, जिसके सिक्कों पर उसके स्वयं को वीणा बजाते हुए दिखाया गया है? ये बेसिक क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा गया कई बार। जो बच्चे खेले हुए खिलाड़ी हैं, अच्छे से तैयारी कर रहे हैं, एक साल से ऊपर हो चुका है, तो उनको इसके बेसिक क्वेश्चन के बारे में जानकारी होगी। फटाफट आप मुझे कॉमेंट करिए। सो गाइज अगर हम बात करेंगे यहाँ पर अगला पॉइंट है हमारे सामने हाल। हाल क्या है, शासक का नाम है। तो हाल सातवाहन वंश का एक सत्रहवां शासक था और इसने प्राकृत ग्रंथ जिसको बोलते हैं गाथा सप्तशती की रचना करी थी और इसमें कुल श्लोक कितने थे, 700 श्लोक थे। और यूपी ट्रिपल एस सी जैसे एग्जाम में ये वाला क्वेश्चन ना कई बार पूछा गया है। अगर आप यूपी ट्रिपल एस सी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन आपको अच्छे से ध्यान रखना। और इसका अर्थ ये नहीं कि बाकी चीज़ें आप कुछ ना सुने, कुछ ना पेन डाउन करें। देखिए एग्ज़ाम क्या होता है, जंगल के समान होता है, शिकार किसी खरगोश का करना है तो हथियार कम से कम टाइगर का लेके चलो। अपनी एग्ज़ाम भी क्या है, एक जंगल के समान है, लेवल को थोड़ा सा हाई करके चलो। अगला पॉइंट देखते हैं दोस्तों कि यहाँ पर गौतमी पुत्र सतकर्णी, सातवाहन वंश कुछ समय के बाद में क्या हो गया, कमजोर पड़ गया। ठीक है, छुपने को ये तैयार था, ये वंश खत्म होने को तैयार था, लेकिन इसके बाद जो इसने दोबारा से एक व्यक्ति था गौतमी पुत्र सतकर्णी, इसने क्या करा, सातवाहन वंश का क्या करा, पुनरुद्धार करा। और नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान रखना कि नासिक अभिलेख में गौतमी पुत्र सतकर्णी की विजय का उल्लेख किया गया है। ये पर्सनैलिटी इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसने डूबते हुए वंश को दोबारा से क्या कर दिया, उभार दिया। सो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, यज्ञश्री सतकर्णी। ठीक है, यज्ञश्री सतकर्णी कौन था, ये सातवाहन वंश का अंतिम शक्तिशाली शासक था और इसी शासक ने क्या करा था, अपने सिक्कों पर मछली, शंख और जहाज अंकित करवाए थे। ठीक है, मछली, शंख और जहाज अंकित करवाए थे। सातवाहन वंश का अंतिम शासक जो था वास्तविक रूप से हम देखें तो ये था आपका पुलवामी चतुर्थ। वास्तविक संस्थापक पूछेगा, सॉरी वास्तविक अंतिम शासक पूछेगा तो आप बोलोगे पुलवामी चतुर्थ। डन। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि सातवाहन वंश की राजकीय भाषा क्या थी, ये थी आपकी प्राकृत भाषा। और सातवाहन काल में चांदी व तांबे के सिक्के चलाए गए थे और साहित्य में इन सभी सिक्कों को किस नाम से पुकारा जाता है, तो इसको हम बोलते हैं क्या, कराशपण। क्या कहते हैं इसको, कराशपण। और सातवाहन ने आर्थिक लेन देन के लिए शीशे के सिक्कों का भी प्रचलन किया था। नेक्स्ट पॉइंट आपको करना है अंडरलाइन कि सातवाहन शासकों ने ही सबसे पहले ब्राह्मणों को भूमिदान या जागीर देने की प्रथा शुरू करी थी। जागीर का अर्थ क्या होता है, ब्राह्मणों को किसी भी भूमि का दान करना। सो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं दोस्तों, मध्य एशिया से भारत का संपर्क किस प्रकार का था।
पश्चिमोत्तर भारत में मौर्य के स्थान पर, ठीक है, मौर्यों के स्थान पर मध्य एशिया से आए कई राजवंशों ने अपनी सत्ता यहाँ पर क्या करी, कायम करी। और इस काल में भारतीय क्षेत्रों पर यूनानी, शक, पहलव तथा कुषाण का हमला हुआ। तो सबसे पहले हम बात करेंगे जो पहले शासक आए उनका नाम था क्या, हिंद यूनानी। तो विस्तार पूर्वक बात करते हैं इनके बारे में थोड़ा सा कि भारत में आक्रमण करने वाले यूनानी, जिसको हम बोलते हैं हिंद यूनानी, मतलब कि इंडो ग्रीक या फिर इनका नाम क्या है, बैक्ट्रियाई यूनानी कहलाए। और भारत पर आक्रमण करने वाला जो प्रथम यूनानी था उसका नाम क्या था, उसका नाम था डिमेट्रियस प्रथम, जो कि बैक्टीरिया का शासक था। कहाँ का था ये? ये बैक्टीरिया का क्या था, शासक था। इसने पश्चिमी उत्तर भारत में सिंध और अफगानिस्तान एवं पंजाब के विशाल क्षेत्र पर अपना कब्जा किया। उसके बाद आपको ध्यान रखना है कि डेमेट्रियस, ठीक है, डिमेट्रियस का उत्तराधिकारी कौन था, मिनांदर था। और 145 ईस्वी में मिलिंद का एक ये क्या था, एक महान शासक भी था। उसके बाद में आपको याद रखना है कि मिनांदर ने नागसेन से क्या करा, नागसेन से बौद्ध धर्म पर बहुत सारे क्वेश्चन सवाल जवाब करे। बौद्ध धर्म को लेकर के इसका जो रुझान था बहुत अधिक था। तो मिनांदर ने नागसेन से क्या करे, बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे और ये क्वेश्चंस और नागसेन द्वारा दिए गए उसके उत्तर एक पुस्तक में क्या है, आज भी संग्रहित हैं। और इस पुस्तक को नाम दिया गया मिलिंद पनाहो। ठीक है, मतलब कि मिलिंद के क्या थे, क्वेश्चन थे और आंसर किसने दिया, नागसेन ने दिया। This is called Milind Panho. Next point देखते हैं कि सबसे पहले भारत में सोने के सिक्के कौन लेके आया था, तो ये लेके आए थे हिंद यूनानी। कौन लेके आए थे, हिंद यूनानी। और हिंद यूनानी शासकों ने भारत के पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत में यूनान की कला चलाई, जिसको नाम दिया गया क्या, हेलेनिस्टिक आर्ट। ठीक है, ये किसने चलाई थी, ये चलाई थी हिंद यूनानी शासकों ने, ठीक है, भारत के पश्चिमोत्तर क्षेत्र में। तो ये फैक्ट आपको ध्यान रखना क्योंकि इस आर्ट का नाम आपके प्रीवियस एग्जाम में दो तीन बार पूछा गया है, तो आपको इसको भी अंडरलाइन करना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट क्या है आपका, शक। हिंद यवन के बाद में जो शासक आए उनका नाम क्या था, शक। और भारत में आपको ध्यान रखना है कि शकों की कुल कितनी ब्रांचेस थी, पांच ब्रांचेस थी, और हर शाखा की अपनी अलग क्या होगी, एक राजधानी होगी। ठीक है, क्या होगी, अलग एक कैपिटल होगी। और नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि 57 से लेकर के 78 ईसा पूर्व में उज्जैन के एक राजा ने क्या करा, शकों के साथ में एक वॉर किया, इनको पराजित किया और उसके बाद जो उपाधि धारण करी थी वो क्या था, उसका नाम था विक्रमादित्य। ये क्या है, एक उपाधि है। इसके अलावा आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है, बुक को करना अंडरलाइन, कि विक्रम संवत नाम का संवत 57 ईस्वी में शकों पर उसकी विजय से क्या हुआ, प्रारंभ हुआ। ठीक है, विक्रमादित्य की उपाधि जो वर्तमान में अब तक है कितने लोगों को प्राप्त हुई है, तो ये कुल संख्या आपकी है 14। ठीक है, ये उपाधि इतनी फेमस थी, जैसे आज के टाइम पे कहते हैं ना, क्या कहते हैं, बाहुबली कहते हैं हम किसी को मजाक में, और भाई आ गया बाहुबली, तो इस टाइप की क्या होती है, कुछ हम लोग किसी व्यक्ति को टैग दे देते हैं। ठीक है ना, बहुत ही पकाऊ इंसान, ठीक है, सलाह सिंह बोल देते हैं ऐसे मजाक में। तो आप याद रखना कि इतिहास में जो उपाधि है विक्रमादित्य उपाधि बहुत ही फेमस हुई थी और कुल शासकों को जो प्राप्त हुई थी ये उपाधि, उनकी संख्या क्या थी, 14 थी। ये वाला क्वेश्चन आपका है सी एच एस एल में, सी जी एल में, U P triple S C लेखपाल का एग्जाम था वहाँ पूछा गया था, और M P P S C G S paper one में ये संख्या पूछी गई थी। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है यू पी एस आई के एग्जाम में ये संख्या पूछी गई है कि कुल कितने शासकों को विक्रमादित्य की उपाधि से इतिहास के पन्नों में व्यक्तियों को सम्मानित किया गया, उनकी संख्या क्या है। सो याद रखिएगा 14। और यहाँ पे दोस्तों आपको एक चीज़ और ऐड करनी है थोड़ा सा, वो हम बात करते हैं क्या, वो हम बात करते हैं शक संवत के बारे में। ठीक है, शक संवत के बारे में आपको ध्यान रखना है। एक विक्रम हो गया और एक आपका हो गया शक संवत। ठीक है, यहाँ पे मेंशन नहीं की गई इस बुक में शायद। चलिए अगर हम बात करेंगे कि विक्रम संवत नाम का संवत 57 ईसा पूर्व में शकों पर उसके विजय से क्या हुआ, ये स्टार्ट हुआ। और उसके बाद आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग को सरकारी प्रयोग के लिए कब अपनाया गया, कब एडॉप्ट किया, जिसको हम बोलते हैं क्या, ग्रेगोरियन कैलेंडर के साथ में देश भर के लिए शक संवत भी क्या हो गया, अप्लाई हो गया। तो ये हमने कब अपनाया था, लिखिए बुक के साइड में स्टार मार के बुलेट पॉइंट बनाइए अपने, ये लिखिएगा 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को। और यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि ये स्टार्ट कब से हुआ, तो 78 ईस्वी में प्रारंभ हुए शक संवत का पहला जो महीना होता है वो क्या होता है, वो आपका होता है यहाँ पर, वो है आपका चैत्र महीना। ठीक है, विक्रम संवत 57, शक संवत 78, दोनों में डिफरेंस आप याद रखिएगा। डन। चलिए आगे बात करते हैं। जब हम लोग बढ़ेंगे ना आगे थोड़े से पॉइंट पे, जब चैप्टर आगे बढ़ते रहेंगे लगातार तो वो कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा। अभी आपको थोड़ा सा अगर अजीब लग रहा हो दोबारा से इस क्लास को कुछ टाइम बाद आप देख लीजिएगा, वीडियो को सुन लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों एग्जाम में जाने से पहले आपको कॉन्फिडेंस होना बहुत ज़रूरी है। देखिए कॉन्फिडेंस दो टाइप के होते हैं, एक तो होता है पढ़ने के बाद जो कॉन्फिडेंस बनता है, एक वो होता है जो यूट्यूब पर किसी का मोटिवेशन वीडियो देख लिया, ठीक है, बस बन गया तुगलक खान हम लोग। तो ऐसा नहीं होता, सिलेक्शन उससे नहीं होता, सिलेक्शन इससे होगा। वीडियो को देखिए, रिवीजन करिए, कॉन्फिडेंस बूस्ट करिए, एग्जाम में बैठिए, एग्जाम क्रैक करिए, बस। चलिए आगे हम बात करते हैं कि सबसे विख्यात शक शासक कौन था, तो वो था आपका रुद्रदामन प्रथम। ठीक है, क्या नाम था, रुद्रदामन प्रथम था इसका नाम, जिसने 130 से लेकर के 150 तक क्या करा, शासन किया। ठीक है, 130 से लेकर के 150 तक इसने क्या करा, शासन किया। और इसका जो उल्लेख मिलता है इस शासक का, एक अभिलेख है जिसको हम कहते हैं जूनागढ़। ठीक है, जूनागढ़ से हमको पहली बार 150, ईस्वी में इस अभिलेख का, ये हमको जो अभिलेख प्राप्त हुआ, जब इसको रीड किया गया तब इस पर्सनैलिटी का हमको उल्लेख मिलता है पढ़ने के लिए, ऐसी कोई पर्सनैलिटी था वगैरह वगैरह। अगर हम बात करेंगे पहलव या पार्थियाई, तो पश्चिमी उत्तर भारत में शकों के बाद जिसका आधिपत्य स्थापित हुआ उनको बोला गया क्या? पहलव। और इनका जो मूल स्थान था वो था आपका क्या? ईरान। क्या था? मूल स्थान था इनका ईरान। उसके बाद जो आपके आए वो आए पार्थियों के बाद में आपके आए कुषाण आए, ठीक है, कुषाण आए। जो यूची या तोखारी भी इनको हम कहते हैं। कुषाण के काफ़ी सारे नाम हैं, इनके नाम यूची भी है और तोखारी भी है, ठीक है, ये फैक्ट आपको ध्यान रखना है। सो, इसके अलावा कुजूफ कटफिसेस, ये भारत में, ठीक है, कुजूल जो था ये भारत में कुषाण वंश का वास्तविक संस्थापक था। और इसका जो काल था, इस पर्सनालिटी का जो काल था वो था आपका 45 से लेकर के 78। ये भी आप लिख लीजिए बुक के ऊपर, बार बार मैं इसी को रिपीट नहीं करूँगा, बुलेट पॉइंट बना करके आप अपने अकॉर्डिंग जहाँ पे कोई स्पेस मिलता है लिखते रहिएगा, ठीक है। चलिए, क्योंकि बार बार ये चीज़ बोलने से बोलूँगा लिख लीजिए लिख लीजिए तो टाइम खर्च इसमें आपका भी होगा हमारा भी होगा, थोड़ा सा बातों को समझने का प्रयास करिएगा। सो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं दोस्तों, विम कडफिसेस। इसने भारी मात्रा में स्वर्ण सिक्के जारी करे थे, लेकिन जिनकी शुद्धता गुप्तकालीन स्वर्ण सिक्कों से उत्कृष्ट थी। सो इसके द्वारा जारी किए गए सिक्कों पर क्या क्या था? शिव था, शिव की आकृति, भगवान शिव की आकृति थी, और नंदी है, ये अंग की बिंदी इस बुक में नहीं है, लगा लीजिएगा। नंदी कौन है? देखा है अपने मंदिर में जाकर के नंदी कौन थे, जिनके कानों में हम लोग बोलते हैं ना, अपनी मन्नत मांगते हैं, याद है, उन्हें हम कहते हैं नंदी, जो गेट पे आपको देखते हैं। तो ये तीनों इमेज आपको अच्छे से दिखती है, भगवान शिव की भी, नंदी की भी और त्रिशूल की भी। सो इनकी आकृति इसमें क्या थी, इनके सिक्कों पर निहित थी, मतलब कि उत्कृष्ट थी। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कनिष्क, ठीक है, अगला वंश कौन सा आ गया? कुषाण राजवंश का सबसे जो महान शासक था वो था क्या? कनिष्क। और यहाँ पे कनिष्क ने 78 ईस्वी में शक संवत चलाया था, ठीक है, समझ गए आप लोग। शक संवत किसने चलाया था? कनिष्क ने चलाया था, जो कि उसके राजरोहण की तिथि से संबंधित है। और शक संवत भारत सरकार के द्वारा प्रयोग में लाया जाता है। और इसकी दो थी राजधानी, एक थी आपकी पुरुषपुर और एक थी आपकी मथुरा। और कनिष्क ने ही बौद्ध धर्म का क्या करा, संपोषण किया एवं इसका संरक्षण किया, ठीक है। और इसी के काल में एक चौथी बौद्ध संगति हुई थी। वैसे बौद्ध संगति कुल कितनी है? चार है। तो चौथी जो बौद्ध संगति हुई थी वो हुई थी दोस्तों कनिष्क के काल में। अब एक बेसिक क्वेश्चन ये है, वीडियो को पॉज करके आप मुझे आंसर भेजिएगा कि आखिरकार किस समय चौथी बौद्ध संगति कनिष्क के द्वारा करवाई गई थी। कितने बच्चे भेजेंगे आंसर देखते हैं, कर लीजिए पॉज। और जितने हमारे ओल्ड स्टूडेंट हैं वो कंजूसी बिल्कुल नहीं करेंगे, ठीक है। मैं आपको अलग से भी डांट लगाऊंगा, वरना ध्यान रखिएगा। चलिए, चार बौद्ध संगति हुई थी। चौथी बौद्ध संगति जो हुई थी वो 98 ईसा पूर्व में हुई थी या फिर 1 ईस्वी में हुई थी, कुंडलवन कश्मीर में कनिष्क के शासक। उस समय कौन था शासक? कनिष्क था। लेकिन उसका अध्यक्ष भी आपको याद रखना है, इस बुक के साइड में आप लिख लीजिएगा अध्यक्ष भी, नाम क्या है? वसुमित्र। क्या नाम है? वसुमित्र। और तीसरी कब हुई थी? तीसरी जो हुई थी वो 250 ईस्वी में हुई थी। पाटलिपुत्र इसका स्थान था, शासक था इसका अशोक, ठीक है। पहली कहाँ पे हुई थी? राजगृह, शासक कौन था? अजातशत्रु। सेकंड कहाँ पे हुई थी? वैशाली में, 383 में, ठीक है। शासक कौन था? Kalashoka. Done, I hope so आप इन बातों को अच्छे से लिख पा रहे होंगे। सो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि वासुदेव क्या था? कुषाण वंश का अंतिम शासक था। अब हम बात करते हैं थोड़ा सा वासुमित्र के बारे में कि वसुमित्र या फिर वासुमित्र। सो वासुमित्र महाविभाष शास्त्र इनकी प्रसिद्ध रचना थी, जिसमें बौद्ध धर्म का विश्वकोश भी कहा जाता है। तो याद रखना कि ऐसा कौन सा ग्रंथ है जिस ग्रंथ है जिसको बौद्ध धर्म का विश्वकोश की संज्ञा दी गई है, तो वो है आपका महाविभाष शास्त्र। और इसकी रचना किसने करी थी? इसकी रचना करी थी वसुमित्र ने। नेक्स्ट पॉइंट है, नेक्स्ट पर्सनालिटी है नागार्जुन, और इनकी तुलना मार्टिन लूथर से की जाती है। इन्होंने सापेक्षता के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। तो सापेक्षता के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? नागार्जुन ने। इसलिए इन्हें भारत का आइंस्टीन भी कहा जाता है। इनकी प्रसिद्ध कृति कौन सी है? माध्यमिक सूत्र इनकी क्या है? फेमस कृति है। सो गाइज, आज के इस वीडियो में बस के इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे गुप्त साम्राज्य को। अगर आपने प्रीवियस वीडियो अब तक वॉच नहीं करे हैं, बुक को अंडरलाइन बिल्कुल नहीं करा है, तो आप क्राउन पब्लिकेशंस लेटेस्ट एडिशन की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको मिल जाएंगे तमाम वीडियो। मिलता हूँ जल्द एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, नहीं अच्छा लगा डिसलाइक मारिएगा। अगर लगा कि अच्छा है, नॉलेजेबल है, किसी और का भला हो सकता है, तो इस वीडियो को अपने ग्रुप तक शेयर करिए। Bye bye, take care, thank you so much.